Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि क्लास नाइन्थ मैथ के जो आप लोग को आज के डेट में यानी 28 October जो आप लोग को वीकली टेस्ट में पूछा जाएगा सारा क्वेश्चन, यानी यहीं से क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। दस तो हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताएंगे और छः तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताएंगे। तो यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, पूरा हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट आप लोग का मार्क यानी चालीस पर जो नंबर होता है ना वो आप लोग को आ जाएगा। तो इस वीडियो को क्या कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, ताकि आपका दोस्त भी चालीस का चालीस नंबर उठा लगे। और इस अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिएगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि यदि एक समांतर चतुर्भुज का विकर्ण बराबर है तो वह क्या होता है। तो कोई भी समांतर चतुर्भुज का विकर्ण बराबर होता है तो उसे हम लोग आयत बोलते हैं, ठीक ना। तो आयत का सिंबल देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि एक समांतर चतुर्भुज का आधार 18 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 3 सेंटीमीटर है, तो इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है। कोई भी समांतर चतुर्भुज है उसका आधार दिया है और इसका ऊंचाई दिया है, ठीक है, तो इसका क्षेत्रफल पूछा है। तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुनी ऊंचाई, ठीक ना। आधार का मान दिया है 18 और ऊंचाई का मान दिया है 3। 18 दिया करेंगे तो हो जाएगा चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर आपका ऑप्शन नंबर सी में है। आप लोग वहाँ ऑप्शन को ध्यान से देख लीजिएगा और मारिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मतलब यही क्वेश्चन रहेगा, सेम टू सेम यही क्वेश्चन रहेगा कि समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल के लिए सूत्र क्या है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल जो होता है एरिया बराबर, ए मतलब होता है एरिया, एरिया बराबर होता है आधार गुनी ऊंचाई, ठीक ना। एक बटे दो गुनी आधार गुनी जो ऊंचाई है ये होता है समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो ये वाला नहीं होता है। तो आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, क्योंकि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल पूछा है। अगर पूछता आयत का तो होता लंबाई गुनी चौड़ाई, परिधि गुना ऊंचाई नहीं होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं पांचवा नंबर, चौथा नंबर। एक समांतर चतुर्भुज का आधार दे दिया है दस, ऊंचाई दे दिया है छः, इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा। अभी इस टाइप से हम लोग क्वेश्चन निकालें। देखिए आधार यहाँ पर मिला है, ऊंचाई यहाँ पर मिला है, तो यहाँ पर गुना कर दिए तो अठारह तिया चौवन, क्योंकि आधार गुना ऊंचाई होता है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। उसी प्रकार से यहाँ पर आधार का मान दस और ऊंचाई का मान छः, तो दस छः कितना हो जाएगा साठ, तो साठ सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें ऑप्शन हम यहाँ गलत लिख दिए, यहाँ पर पचास के जगह क्या था साठ होता है ना, तो आप लोग यहाँ साठ मारिएगा। ऑप्शन को थोड़ा आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, क्वेश्चन सेम रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है पांचवा नंबर, एक समांतर चतुर्भुज का आधार दिया है दस और इसका क्षेत्रफल दे दिया है पचास, मतलब इसका टोटल एरिया कितना है पचास है, ठीक ना। इसका टोटल एरिया कितना दे दिया है पचास दे दिया गया, और इसका आधार कितना दे दिया गया है दस दिया है। देखिए समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है, ठीक ना, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना दे दिया है पचास दिया है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुनी ऊंचाई, बराबर कितना दिया है? पचास। आधार का मान दिया है दस और ऊंचाई आपको निकालने के लिए कहा गया है, तो ऊंचाई का ऊंचाई बराबर पचास का पचास, यहाँ पर आधार का मान बैठा दिए, ऊंचाई का खाली का खाली, जैसे पचास का पचास, दस से काटेंगे दस पचे पचास, तो ऊंचाई का मान क्या निकल जाएगा? पाँच सेंटीमीटर, ठीक ना। तो पाँच सेंटीमीटर आपका ऑप्शन नंबर सी में हो जाएगा। छठा नंबर क्वेश्चन है कि समान आधारों पर और समान समांतर रेखाओं, समान आधार का मतलब एक आधार, समान समांतर रेखा मतलब एक ही समांतर रेखा, ठीक है, के बीच दो समांतर चतुर्भुजों का क्षेत्रफल क्या होता है। मतलब एक ही समांतर रेखा है और एक ही ठो आधार है और इसके बीच में दो गो समांतर चतुर्भुज है। के गो समांतर चतुर्भुज है? दो गो समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, तो आपको पूछा है। इस प्रकार से कुछ क्वेश्चन बनेगा, है ना। देखिए यहाँ पर आधार सेम है और समांतर रेखा सेम है, इसके बीच दो गो समांतर चतुर्भुज बना है, तो दोनों समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा? बराबर। अगर क्षेत्रफल बराबर तो अनुपात भी बराबर। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा, एक अनुपात एक। सातवां नंबर क्वेश्चन है कि एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में, देखिए एक ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, ए बी सी डी, थोड़ा इसको थोड़ा काट लेते हैं। एक समांतर चतुर्भुज है ए बी सी डी, इसमें से सी सी ओ बी नहीं होगा, ये सी बी डी होगा, C D B, C D B पैंतालीस है, सी डी बी यानी ये वाला कौन दिया है पैंतालीस, ठीक है। आगे कहा कि और कौन डी ए बी पैंसठ दिया है, डी ए बी यानी वाला कितना मिला है पैंसठ मिला है, ठीक ना, ये दिया है पैंसठ डिग्री दिया है। तो क्वेश्चन में आपको पूछा क्या है, सी बी डी ज्ञात कीजिए, सी बी डी यानी ये वाला कोण आपको ज्ञात करने के लिए कहा गया। देखिए कोण ए पैंसठ है तो कोण सी भी पैंसठ होगा। सम्मुख कोण से, सम्मुख कोण से होगा, आप ध्यान से देखिए इसको, सम्मुख कोण से, क्योंकि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण क्या होते हैं बराबर। तो यहाँ पर मिल गया आपको पैंतालीस, ठीक है, और यहाँ मिल गया आपका पैंसठ। आपको ये वाला कोण पूछा है तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल होता है एक सौ अस्सी, ठीक है। एक सौ अस्सी में से पैंतालीस और पैंसठ मिला है, दो कोण मिला है, तो तीसरा कोण निकाल लेंगे, तो एक सौ अस्सी में से घटा देंगे, तो पैंतालीस और पैंसठ जोड़िए, पाँच पाँच दस का जीरो, छः चार दस और एक ग्यारह, एक सौ दस, और घटाएंगे तो बचेगा सत्तर, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ये तो पूछा ही जाएगा क्वेश्चन में कि समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में एक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान है। देखिए समांतर चतुर्भुज का गुण क्या होता है कि उसका सम्मुख कोण जो होता है बराबर होता है। जितना अगर ये कोण पचास है तो ये कोण भी पचास होगा, ये कोण चालीस है तो ये वाला कोण भी चालीस होगा, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, है ना। तो अगर देखिए यहाँ पर y का मान कितना निकल जाएगा एक सौ दस, क्योंकि ये दोनों बराबर हो जाएगा। Y का मान कितना निकल जाएगा एक सौ दस, सम्मुख कोण से x का मान कितना निकल जाएगा सत्तर, तो x का मान सत्तर, ठीक है, और y का मान एक सौ दस, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। नौवां नंबर क्वेश्चन है कि एक समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई बीस है और क्षेत्रफल दो सौ पचास है, मतलब इसका क्षेत्रफल दे दिया दो सौ पचास। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना दे दिया है दो सौ पचास, ठीक है, दो सौ पचास, ठीक ना, और इसका ऊंचाई दे दिया है। तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला बिठाते हैं। समांतर चतुर्भुज का फॉर्मूला क्या होता है, आधार गुने ऊंचाई, और इसका कितना दे दिया है दो सौ पचास। आधार का मान तो मिला नहीं, आधार निकालने बोला है। ऊंचाई, ऊंचाई का मान कितना दिया है, ऊंचाई का मान दिया है बीस, तो आधार का आधार जैसे का तैसे बराबर दो सौ पचास का पचास, एक जीरो एक जीरो कट जाएगा, और दो से काटेंगे पच्चीस को तो साढ़े बारह बार में कटेगा, साढ़े बारह बार में, यानी बारह पॉइंट पाँच, बारह पॉइंट पाँच किस में है, बारह पॉइंट पाँच आपका ऑप्शन नंबर ए में है, ठीक है। दसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कहा गया है कि किसी समांतर चतुर्भुज ए एक विकर्ण खींचा जाता है, कोई भी समांतर चतुर्भुज है इसमें एक विकर्ण खींचा जाता है, एक विकर्ण खींचा जाता है, तो कितने समान, समान मतलब बराबर क्षेत्रफल वाले त्रिभुज में प्राप्त होते हैं, तो दो गो त्रिभुज प्राप्त होते हैं और दोनों का क्षेत्रफल क्या होता है बराबर। ऐसा क्यों, क्योंकि ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम बन जाते हैं, तो ये दो, तो दो गो त्रिभुज में इसका विभाजित करता है, ऑप्शन नंबर आपका दो सही आंसर हो जाएगा। रहा सब्जेक्टिव क्वेश्चन, सब्जेक्टिव क्वेश्चन ये बहुत ही आसान आसान पूछा गया है, ये नाइन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर एक पूछा गया है, ठीक ना। इसको हम पहले वाला वीडियो में बताए थे, वहाँ तो आप लोग देख लीजिएगा, चाहे इसको रिवाइज कर लीजिएगा, इसको आप लोग ये वाला क्वेश्चन फिक्स है कि पूछा जाएगा, ठीक है, कौन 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 पूछा जाएगा उसको हम बता दे रहे हैं। ये भी देखिए, इसमें भी पूछा जाएगा ये वाला क्वेश्चन, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पी क्यू आर एस में समांतर चतुर्भुज एक्स वाई जेड का मान ज्ञात कीजिए। देखिए ये कोण आपका सौ डिग्री, तो वाई का मान भी क्या होगा सौ डिग्री, वाई बराबर सौ डिग्री। ऐसा क्यों, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा सम्मुख कोण बराबर होते हैं, ठीक है। अब उसके बाद अब इसको ये मिल गया, तो अब इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपका है जेड, ठीक है, और यहाँ पर आपका सौ, तो ये एक ही और के अंतर कोण है, तो जेड और सौ को जोड़ेंगे तो आएगा एक सौ अस्सी। क्यों, एक ही और के अंतर कोणों के योगफल, तो जेड का मान निकालेंगे कैसे, ये सौ इधर प्लस में, इधर आके माइनस में, तो एक सौ अस्सी में सौ जाएगा कितना बचेगा अस्सी बचेगा, तो जेड का मान निकल जाएगा अस्सी। अगर जेड यहाँ पर निकल गया अस्सी, तो यहाँ पर एक्स का मान भी क्या निकल जाएगा अस्सी, यहाँ एक्स बराबर क्या निकल जाएगा अस्सी। क्यों, क्योंकि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख भुजा सॉरी कोण से। तो ये भी क्वेश्चन आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है कि समांतर चतुर्भुज का एक एक कोण दूसरे कोण से तीन गुना है, तो कोणों की माप ज्ञात कीजिए। देखिए मान लेते हैं, माना पहला कोण, माना पहला कोण, पहला कोण कितना है एक्स मान लेंगे, पहला कोण कितना मान लेते हैं एक्स, पहला कोण बराबर एक्स तथा दूसरा कोण क्या हो जाएगा थ्री एक्स। ऐसा क्यों? क्योंकि तीन गुना है, यहाँ पर हम कोण लिख दिए ना, तो आप लोग यहाँ पर कोण कर लीजिएगा, कोण रहेगा आप लोग वाला। माप ज्ञात कीजिए। क्या करेंगे, देखिए इस तरह से आपका समांतर चतुर्भुज बनेगा, तो ए वाला निकलेगा एक्स और ए वाला निकलेगा थ्री एक्स, ठीक है। तो ये आप एक ही ओर के अंतःकोण है, ध्यान से देखिए, एक ही ओर के अंतःकोण, तो एक ही ओर के अंतःकोणों का योगफल कितना होता है एक सौ अस्सी, तो तीन एक्स और एक एक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी। एक ही ओर के अंतःकोण तीन एक्स और एक एक्स जोड़ेंगे चार एक्स बराबर एक सौ अस्सी, चार से एक सौ अस्सी काटिए, चार चौक सोलह, चार पचे बीस, पैंतालीस निकल जाएगा, तो पैंतालीस डिग्री आपका सही आंसर हो जाएगा। इसको इस तरह से छाप दीजिएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, पंद्रह नंबर यदि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल दे दिया है और इसका ऊंचाई, अभी तो पीछे हम लोग सॉल्व किए हैं, मतलब समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना दिया है छत्तीस, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है ना, कितना दिया है छत्तीस दिया। अब इसका क्षेत्रफल क्या होता है आधार गुनी ऊंचाई, ठीक है, कितना दिया है छत्तीस, ऊंचाई का मान दिया है चार, तो आधार का मान तो निकलेगा बराबर छत्तीस का छत्तीस, चार से छत्तीस काटेंगे नौ, तो आधार का मान क्या निकलेगा नौ, तो आप लोग लिख दीजिएगा नौ सेंटीमीटर, आंसर खत्म। लास्ट बचा है पंद्रह सोलह नंबर क्वेश्चन, ठीक है ना। सोलह नंबर क्वेश्चन में कहा है कि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर है, तो दर्शाइए कि वह एक आयत होगा। मतलब कोई भी समांतर चतुर्भुज है उसका विकर्ण बराबर दिया है, तो आपको सिद्ध करना है कि यह एक आयत होगा। तो देखिए यहाँ पर हम सिद्ध कर दिए, तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए, दिया है कि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है जिसमें दोनों विकर्ण बराबर है, ठीक है। तो सिद्ध करना है कि ए बी सी डी एक आयत है। ए बी सी डी आयत कब होगा, जब चारों कोण नब्बे डिग्री हो जाएगा तो ए बी सी डी आयत हो जाएगा, ठीक है। तो दो को त्रिभुज पकड़ लिए, A B C, A B C और D C B, D C B, ये वाला त्रिभुज पकड़ लिए और दोनों त्रिभुज को हम लोग सर्वांगसम कर दिए। दो त्रिभुज को सर्वांगसम किए तो कोण बी और कोण सी सी पी सी टी से बराबर हो गया, ठीक ना। अब सी पी सी टी से बराबर हो गया तो अब दो कोण बराबर हो गया तो कोण बी और कोण सी जोड़ने पर एक सौ अस्सी आएगा, क्योंकि ये एक ही ओर के अंतः कोण है। और कोण बी का मान कोण बी, कोण सी का मान कोण बी रख दिए क्योंकि समीकरण एक में बराबर किए थे। और यहाँ पर एक कोण बी, एक कोण बी, दो कोण बी हो गया और यहाँ दो उधर गुना इधर आके भागा तो काटे तो निकल गया नब्बे। इस प्रकार से कोण बी का मान क्या निकल गया नब्बे। कोण बी का मान नब्बे निकला तो कोण बी सी डी सब इस तरह से कितना निकल जाएगा नब्बे निकल जाएगा, है ना। अगर सब कोण नब्बे निकल गया तो कह देंगे अतः ए बी सी डी एक समान सॉरी आयत है इति सिद्धम, क्योंकि सिद्ध करने बोला था तो हो जाएगा सिद्ध हो जाएगा, ठीक ना। तो ये सोलह को क्वेश्चन आप लोग ध्यान से मिला लीजिएगा, यही क्वेश्चन यहाँ आपके एग्जाम में रहने वाले हैं, ठीक है। तो इसको आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी मार सकते हैं, अभी के लिए आप याद कर लीजिएगा। चलिए फटाफट इस वीडियो को क्या कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी हिट जरूर कीजिएगा। चलते मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।